नमस्कार बहुत स्वागत है आपका मदार जिसको हम आक भी कहते हैं मदार के पत्ते मदार के पुस्प और जड़ यहां तक कि मदार के दूद से भी बसी करन होता है आज हम आपको तीन प्रियोग बताएंगे जिससे आप सत्रूप पर आप ये प्रियोग कर सकते हैं सत्रूप सांथ हो जाएगा वो बस में हो जाएगा प्रेमी-प्रेमी का लब रिलेसन्सिप में प्रिशानी है या फिर बैवाही जीवन में समस्या है तो भी इसका वसी करन कर सकते हैं पूरी दरह से स्वात्विक है इसमें किसी को आनी नहीं होगा और तीसरा अगर नौकरी वेपान में परिशानी है तो भी आप वसी करन कर सकते हैं देखें मदार के पत्ते से वसी करन करना बहुत आसान है समाने तरह आप यह कह सकते हैं आग का पौधा आपको हर जगह मिल जाएगा लेकिन जो सफेद वाला आग का पौधा है जिसको मदार कहते हैं यह सबसे ज़्यादा इसका ही असर होता है जब आप किसी तरह का टोई टोटका प्रियोग करते हैं तो आप पहले ही देख लें वैसे तो रोट साइड मिल जाएगा आपको यह पेड़ तो पहले ही आप ढूंड के रखें कि यह पेड़ सफेद आग का कहां पे है फिर आपको यह परियोग करना है और जब भी आप परियोग करें तो पहले जाकर निमंतरन दे आए आग के पहुदे को पास कैसे देंगे आप एक सुपाड़ी एक सिक्का और थोड़ा सा जल लग कर जाएं किसी बोटल में भी ले जा सकते हैं और पेड़ के पास जल और पीत करें जड़ में और फिर यहां पर सुपाड़ी और जो सिक्का है उसको रख दें और उनसे बोले अपना परिचे दें आप कौन है आपकी पिता का नाम क्या है आप किस परियोजन से उनके पास आए हैं और फिर उनको परणाम करके आप घर आ जाईए और अगले दिन आप परियोग करें इस बात का ध्यान रखेगा तो चलिए देखिए अब हम एक छोटा सा परियोग आपको बताएंगे कई बार क्या होता है आंकड़े या मदार का जो परियोग है कई परकार की तांतरिक क्रियाओं के लिए क्या जाता है तो आज हम बहुत तरह के परियोग होते हैं पर हम आपको कोई बड़ा वाला तांतरिक परियोग नहीं बताएंगे हम पहले ही किलियर कर दें वो जो होता है मारन वाला वो सब नहीं बताएंगे सिंपल तरीके से आप सत्रूओं को सांथ करें आप प्रेमी प्रेमी का एक दूसरे के गरीब आएं बस यही बताएंगे तो चलिए हम जानते हैं एक बात जालने कि जिस घर में घर के बाहर बॉंडरी वाल के बाहर मदार का आग का पौधा होता है उस घर में कभी भी किसी की नजर दोस नहीं लगती नकात मक सक्तियां पर बेस नहीं करती अगर आपके घर के सामने मदार का पौधा है तो आप बड़े लगी हैं नहीं है तो लगा लीजे तो चलिए हम परियोग सुरू करते हैं तो सबसे पहले हम परियोग करेंगे आप के साथ तो सबसे पहले तो आप पहले से निमंतरन देखे रखिए मदार के पेड़ को आके पौधे को अब इसके बाद आप अगले दिन जाईए और जाकर आपको मदार का सिर्फ पूस्प नहीं तोड़ना बलकि जो पूस्प है और उसके साथ जो पत्ते हैं ने ने जब पूस्प न लेकर आना है अब इसको लाकर आप पत्ते और पूस्प लगा वही रहे तूटे उसको तोड़ना नहीं है अब लाकर हनुमान जी के मंदिर में जाईए अब अब हनुमान जी के जो चर्णों में सिंदूर होता है आप उसको थोड़ा सा उंगली से ले और लेकर अपने और उस ब्यक्ती का नाम लिखें, जिसके साथ आपको रिस्ते बहतर करने हैं, जो पत्ते हैं ना, पुस्प को अंदर रखना है, और पत्ते चारो तरफ से उसको कभर करके मौली धागय के सारे बानदे, और जो लिखिएगा वो पत्ते पर लिखना है बसीकरन हो जाता है और ये प्रचंड बसीकरन है इसको करने के बाद आप कहीं मिल्टे में दबा दें पीछे मुण कर मत देखिएगा कभी भी खली नहीं जाएगा अब हम आपको एक छोटा सा प्रियोग बताएंगे जब सत्रू बिलुधी ज़्यादा परिसान करें जब आपको लगे कि यहां से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं सत्रू बहुत परिसान कर रहे हैं तब एक छोटा सा काम कीजिए आपको यहां भी निमंतरन देना है पहले से इस पर आप जाईए अब पत्ते तोड़िए पधे के और पत्ते से जो दूद निकलता है उस दूद से आग के पत्ते पर सत्रू का नाम लिखे यानि कि आग के पत्ते पर मदार के पत्ते पर ही मदार के दूद से सत्रू का नाम लिखे और फिर इस पत्ते को वहीं पर जमीन के अंदर पेड़ के पास ही कड़ा करके दबा दें और मिट्टी ढग दें सत्रू बस में हो जाएगा सत्रू सांत हो जाएगा और आप फिर परिशान नहीं होंगे वैसे ये परियोग एक ही बार में काम करता है संबबो तो जैसे ग्रहन होता है पुर्णी मा है आमवस्या है सनी बार है इन सभी दिनों में अगर ये परियोग करे तो वो जादा असर करेंगे जल्दी अपना असर दिखाएंगे जोतिस के अंदर यहां तक माना जाता है कि अगर आप मदार की जड़ को ताबीच के अंदर रखकर यानि सफेद मदार की जड़ ताबीच के अंदर रखकर काले धागे में बांद कर गले में या बाह में धारन करें तो आप पर कोई कितना बड़ा भी तांतरिक प्रियोग किया होगा वो समाथ हो जाएगा तो अगर आपको भी लगता है आपके घर के आसपास किसी नहीं कुछ किया है तो ये प्रियोग कर सकते हैं और एक मेहना के बाद मिट्टि में दबाते हैं तो चलिए सबसे अंद में एक खास उपाए कई बार क्या होता है आपके ऑफिस में आपके बेफसायस थल पर लोग बहुत परिशान करते हैं कई बार घर में भी लोग परिशान करते हैं तो ऐसे में एक छोटा सा काम कीजिए आपके मदार के पत्ते से यह विवसी करन होता है लोग परिशान नहीं करेंगे तो आपको मदार के पेड़ की जड़ किसी भी सनीवार के दिन थोड़ा सा तोड़ कर ले आईए लेकिन पहले सुक्रवार की सामने मंतरन दे आईएगा और इसके साथ ही एक पत्ता भी तोड़ कर ले आईए आपका जड़ थोड़ा सा और एक पत्ता अब इसको मदार के जो पत्ते हैं और जड़ है इसको ले आईए अब इनको पीस लीजिए अच्छे से और फिर किसी मदार के पत्ते को दो कर यानि कि जो जड़ है उसको पीस लिया अब मदार के पत्ते को दो लीजिए उसके उपर जड़ को थोड़ा सा घी के साथ जाएगा आप चाहें तो मदार के पत्ते भी पीस ले मदार का जड़ मदार का पत्ता और थोड़ा सां हमिक्स कर के यह परचंड वसी करण है, आपके नौकरी रोजگार में भी आपको समस्या नहीं आएगी कोई भी आपके सामने ठीक नहीं पाएगा और ये वसीकरन तिलक है वैसे तो आप वसीकरन के लिए यहाँ पर आप चाहें तो लाजवन्ती के पौधे का जड़ भी डाल कर पीसकर डाल कर आप परियोग कर सकते हैं इससे भी वसीकरन होता है तो छोटे छोटे परियोग हैं पर इसके असर आपको बहुत लंबे समय तक दिखेंगे अब देखिए सफेद मदार की जड़ और पत्ते से जो वसीकरन होता है वो कभी खाली नहीं जाता है तो अगर आप एक छोटा सा परियोग करें जैसे कि एक सफेद का मदार का एक पत्ता तोड़ कर ले आए और पत्ते को घर के बाहर कोने में दबा दें फिर ओम गंगन पते नमा का अपने घर में बैठ कर जब करें कम से कम इस जब को आप लगातार करें रोज करें कम से कम पांच बार करके और जो भी आप जिसको भी बस में करना चाहते हैं उसके बारे में गनेजी से प्राफना करें और जब आपको लगे वो बेक्ती बहुत हर्थ तक आपके बस में आने लगा है तब आप इस सभी चीजों को लिजा कर पानी में बहा दें तो थोड़ा सा आपको सफेद आख का जड़ लाना है और एक पत्ता लाना है और उसको घर के बाहर किसी भी कोने में दबा देना इस बात का ध्यान रखिएगा ये प्रियोग जब करें तो आप पुर्ण तया बस भक्ती भाव में रहें गनेजी के सरन में रहें प्रियोग असर करेगा हम आप से भी दालेंगे धन्यवाद